इसे हम सिर्फ एक मामूली चाबी नहीं समझेंगे, ये निसान की तरफ से हमारी एक उम्मीद है। Lock, unlock and boot opening के बटन के साथ आपके सामने है NISSAN QASHQAI. फ्यूचरिस्टिक लुक्स, गजब की road presence and coupe style design. Magnite की सक्सेस के बाद अब निसान लेके आई है कैशकाई को इंडियन मार्केट में। फिलहाल ये लॉन्च नहीं हुई है, इसे लॉन्च होने में अभी पाँच छः महीने और लगेंगे। इसकी टेस्टिंग फिलहाल चालू है, लेकिन ये गाड़ी हम आपके लिए लेके आए हैं। इसके टोटल FEATURES हम आ-, इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे एंड इसके डायमेंशंस भी देख लेंगे। लुक्स तो गजब के ही है आपके सामने, उसी के साथ features, safety features and instrument cluster कैसा है इसका, वो सब आज इस वीडियो में हम देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके डायमेंशंस की मैं बात करूं तो 4.4 मीटर इसकी लेंथ है, 1.6 मीटर इसकी हाइट है और 1800 केजी तक का ये वेट खींच सकती है। 2000 केजी का ग्रॉस वेट है इसका। फॉग लाइट्स आपके सामने है, फ्रंट पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, निसान का लोगो और लोगो के नीचे ही हमें फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है। इस तरह यहाँ पर आपको एयर कटिंग के लिए वेंट्स मिलेंगे, एलईडी हेडलाइट्स मिलती है डीआरएल के साथ, qashqai की बैजिंग मिलेगी, automatic headlamps, automatic wipers, rain sensing wipers, ADAS feature भी आता है इसमें, shark fin antenna, glass roof, roof rails. और यहाँ से भरेंगे आप पेट्रोल, सिर्फ पेट्रोल इंजन ऑप्शन के साथ आने वाली है, डीजल का कोई नामो निशान नहीं मिलने वाला। हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ आने वाली है। यहाँ पर हीटेड ओआरवीएम मिलेंगे टर्न इंडिकेटर के साथ विद कैमरा। यह है इसकी side profile, coupe style design जिसे मैं बोल रहा था वो आपके सामने आप देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा शार्प लुक्स के साथ आती है qashqai। फिलहाल इसमें 21 इंच के अलॉय व्हील्स डले हुए हैं, लेकिन ये प्रोडक्शन में जब आएगी तो यहाँ पर आपको 18 इंच के डायमंड कट अलॉय व्हील्स देखने को मिलेंगे। फिलहाल इसमें ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स मिलेंगे। 25 लाख रुपए की इसकी एक शोरूम PRICE स्टार्ट हो जाएगी। डुअल टोन कलर का भी ऑप्शन आपको मिलेगा, लेकिन सिर्फ ब्लैक कलर के रूफ के साथ डुअल टोन कलर मिलेगा। सिर्फ फ्रंट से ही नहीं, ये पीछे से भी बहुत ज़्यादा शार्प लगती है। इसकी टेल लाइट्स बहुत ही ज़्यादा मस्कुलर लुक्स प्रोवाइड करती है। पीछे भी हमें स्किड प्लेट मिलेंगी, नीचे एग्जॉस्ट टिप आप देख सकते हो। सस्पेंशंस भी बहुत बेहतरीन मिलेंगे आपको इसमें, बहुत स्टिफ भी नहीं और सॉफ्ट भी नहीं, मीडियम क्वालिटी के सस्पेंशंस मिलेंगे। qashqai की बैजिंग, निसान का लोगो, इस तरह की sharp tail light, LED tail lights है ये। वाइपर्स के साथ डिफॉगर, स्पॉइलर एंड ऊपर shark fin antenna, tinted glass मिलने वाली है कंपनी के द्वारा।
यूवी कट रेजेस को कट करने के लिए इस तरह की ग्लासेस यूज की गई है। SAFETY FEATURES के नाम पर इसमें six airbags, ABS, EBD, ESP, brake assist, hill hold control, hill descent control, engine immobiliser, crash sensor, seat belt pretensioner with force limiter, ISOFIX child seat mounts, autonomous driver technology, मतलब XUV700 में जो एडास वाले फीचर आते हैं वो भी इसमें मिलेंगे। उसी के साथ इसका प्लेटफॉर्म भी बहुत ज़्यादा गजब का है। हाई स्ट्रेंथ स्टील से बनी हुई है qashqai। Looks wise, safety wise and feature wise इसमें कोई कमी नहीं रहने वाली। PRICE ब्रैकेट हिट करती है 25 लाख रुपए का, तो वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आपको बॉक्सी शेप वाली, एसयूवी शेप वाली गाड़ी लेनी है या फिर इस तरह की स्पोर्टी लुक वाली गाड़ी लेनी है। इस तरह आपको इलेक्ट्रिक टेलगेट मिलने वाला है जो वन क्लिक में ही ओपन हो जाएगा। बहुत बड़े साइज का इसका बूट स्पेस होने वाला है। 504 लीटर का इसमें हमें बूट स्पेस मिलेगा। पार्शियल ट्रे भी है, नीचे भी आपको इस तरह से पूरा प्लेन आपको बूट यूटिलाइज करने को मिलेगा। लाइट्स है इसके अंदर। इस साइड आपको पार्शियल ट्रे भी मिलेगी और इसके नीचे भी आपको स्पेयर व्हील मिलने वाला है। जैक के साथ अरेंजमेंट की गई है। सबवूफर भी इसमें दिया गया है डेडिकेटेड। बोस का साउंड सेटअप आता है, यहाँ पर भी अलग से स्टोरेज है। 504 लीटर का बूट स्पेस कैपेसिटी है और ये बटन से ये क्लोज भी हो जाएगा। इसकी फ्यूल कैप को देखते हैं तो ये वो आपको राइट साइड में मिलेगी। कैपलेस फ्यूल फिलिंग मिलेगी आपको। 55 लीटर का इसका फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। इसका रियर डोर देखेंगे आप तो यहाँ पर आपको ड्यूअल टोन फिनिशिंग मिलेगी। ब्लू कलर बहुत ही light blue and black colour का कॉम्बिनेशन है। स्पीकर और बॉटल होल्डर है यहाँ पर, स्कफ प्लेट नहीं है। कुछ इस तरह की इसकी सीटिंग अरेंजमेंट है। पीछे भी तीन हेडरेस्ट मिलेंगे, तीनों एडजस्टेबल हेडरेस्ट है और आर्मरेस्ट भी आपको मिलेगा। फुल्ली ब्लैक सीट्स है। आर्मरेस्ट के अंदर आपको दो कप होल्डर्स देखने को मिलेंगे। बीच में आपको टाइप सी में चार्जिंग पोर्ट, दो एसी वेंट्स एंड आगे की सीट्स में पॉकेट्स देखने को मिलेंगे। ऊपर पूरी ग्लास रूफ है, ये ओपन नहीं होता सनरूफ की तरह, सिर्फ इसका कर्टन ओपन हो जाता है। यहाँ पर हैंडल मिलेगा, लाइट्स मिलेंगी और इस तरह का इंटीरियर मिलेगा आपको पूरा। डैशबोर्ड का डिज़ाइन आपके सामने है, बहुत ही ज़्यादा स्मार्ट एंड अपग्रेडेड निसान की गाड़ी लग रही है। बहुत दिनों से इंतज़ार था इंडियन कार मार्केट को कि इस तरह की कोई गाड़ी आएगी और कुछ चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो यह है इसका फ्रंट डोर, चारों पावर विंडो के कंट्रोल्स के साथ, हीटेड ओआरवीएम कंट्रोल करने के बटन्स, मेमोरी सीट्स भी इसमें मिलती है, स्पीकर्स मिलते हैं बोस के साउंड सिस्टम के साथ, इलेक्ट्रॉनिक सीट्स, वेंटिलेटेड सीट्स है विथ हीटिंग।
प्रॉपर आपको दो हेडरेस्ट के साथ आगे की सीट्स इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टमेंट के साथ मिलेंगी। यह है इसका डैशबोर्ड का डिज़ाइन। हॉर्न आप सुन सकते हो। बहुत ही अच्छा लग रहा है, स्पोर्टी लग रहा है। यहाँ पर दो पेडल्स, बोनेट खोलने का लीवर है यहाँ पर, बूट ओपन करने के लिए बटन एंड ब्राइटनेस कम ज़्यादा करने के लिए बटन, ट्रैक्शन कंट्रोल करने का बटन है यहाँ पर। सेंटर कंसोल में आर्मरेस्ट है, आर्मरेस्ट के अंदर आपको स्टोरेज एंड चार्जिंग पोर्ट्स मिलेंगे। यहाँ पर डुअल स्टोरेज है, दो कप होल्डर्स मिलेंगे, लॉक अनलॉक बटन के साथ पावर विंडो के कंट्रोल्स, दो मेमोरी सीट्स के बटन, बीच में दो cup holders, driving mode select करने का बटन, यह है इसका automatic E C V T gear box, six speed manual का भी ऑप्शन है, इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक भी है, वायरलेस चार्जिंग पैड है, स्टार्ट स्टॉप का बटन यहाँ पर मिलेगा, बारह वोल्ट का सॉकेट भी यहाँ पर दिया गया है और ये आपके सामने automatic climate control AC, dual zone automatic climate control AC आपको मिलेगा इसमें। तो यहाँ पर मिलेगी आपको 12.8 इंच की टच स्क्रीन, जिसमें एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले तो वर्क करता है, उसी के साथ इनबिल्ट नेविगेशन भी है, wireless Android Auto Apple CarPlay work होता है इसमें। Navigation, FM radio, Bluetooth, aux, USB, इस तरह की कनेक्टिविटी भी, भी आपको इसमें मिलेगी। 360 डिग्री कैमरा की क्वालिटी आपके सामने है, आप देख सकते हो क्लियर क्वालिटी है, कोई डाउट नहीं है कि ये आ, हल्का कैमरा यूज़ किया है, लेकिन यहाँ पर कंपनी ने यहाँ पर कॉस्ट कटिंग नहीं की है, बिल्कुल अच्छे कैमराज यहाँ पर यूज़ किए हैं। हर एक एंगल का आप अलग-अलग व्यू यहाँ से ले सकते हो। कुछ इस तरह से इसका डैशबोर्ड दिखता है। 10 इंच की आपको हेडअप डिस्प्ले मिलेगा इसमें, बोस के स्पीकर्स मिलेंगे हर जगह पर, सबवूफर के साथ इसका साउंड सेटअप आता है। ग्लो बॉक्स डिसेंट साइज का है, ऊपर लाइट के साथ मिरर है। यहाँ पर ऑटो डिमिंग I R V मिलेगा, एसओएस बटन के साथ लाइट्स के बटन है, कर्टन खोलने का और बंद करने का बटन आपको यहाँ पर मिलेगा, लेकिन सनरूफ के लिए कोई बटन नहीं आता। यहाँ पर भी लाइट्स के साथ मिरर मिलेगा। और ये है इसका निसान का three spoke leather wrapped steering wheel. इस तरफ आपको ऑडियो के कंट्रोल्स मिलेंगे स्क्रीन के लिए, बीच में लोगो निसान का, और इस साइड आपको क्रूज कंट्रोल मिलेगा इमरजेंसी ब्रेकिंग के साथ। पैडल शिफ्टर्स भी है, ऑटोमेटिक वाइपर्स के कंट्रोल, इस साइड आपको ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स के कंट्रोल मिलेंगे। पैडल शिफ्टर्स भी आते हैं, steering adjustment, tilt and telescopic दोनों है। यहाँ पर ट्वेल्व इंच की आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा जो कि फुल्ली डिजिटल है। यहाँ पर फुल्ली डिजिटल में आपको सारे इन्फॉर्मेशन मिलेगी। कॉकपिट नेविगेशन की भी सुविधा इसमें दी गई है। रेंज वगैरह शो होती है इसमें, gears settings, vehicle settings, sport, standard, eco, तीन मोड्स आते हैं, वो भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। उसके अलावा सारे कंट्रोल्स 240 तक की इसकी टॉप स्पीड मार्किंग है, 8000 तक की इसकी आरपीएम मार्किंग है।
बहुत ही अच्छे नेविगेशन एंड एनिमेशन के साथ ये दिया गया है। टेम्परेचर भी शो होता है, टाइम भी यहाँ पर शो होने वाला है। चलिए देखते हैं इसका इंजन। बोनट ओपन करते हैं यहाँ से और देखते हैं कौन सा पेट्रोल इंजन हमें इसमें देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपको मिलेगा 1.3 लीटर का inline four cylinder turbocharge petrol engine जो प्रोड्यूस करता है 12 वोल्ट की बैटरी के साथ 155 हॉर्स पावर एंड 270 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क देता है। 0 टू 100 चली जाती है इन जस्ट 9 सेकेंड्स में। 18 के एमपीएल का माइलेज क्लेम करती है कंपनी। माइल्ड हाइब्रिड टेक्नोलॉजी यहाँ पर यूज की गई है। इसमें हमें पेट्रोल में ही और एक इंजन ऑप्शन मिलेगा। 1.5 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन मिलेगा। थ्री सिलेंडर पेट्रोल इंजन है ये, लेकिन उसी के साथ जुड़ी हुई होगी 2 किलोवाट आवर की लिथियम आयन बैटरी। उसकी पावर होगी मिला के 187 हॉर्स पावर, 330 एनएम टॉर्क। वो 0 टू 100 चली जाएगी इन जस्ट 7.9 सेकेंड्स में। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून।